तो आज आज हम बात करने वाले हैं Clipping Mask की। देखिए, हमने पिछले tutorial में वेक्टर mask और लेयर mask को पढ़ा था। देखिए, वेक्टर mask और लेयर mask कहीं तक थोड़े थोड़े सिमिलर थे, बस वेक्टर और रेस्टर का फर्क था। वेक्टर mask वेक्टर शेप्स से mask करता था और रेस्टर जो था, जो कि लेयर mask था, लेयर mask रेस्टर टूल से mask करता था, जैसे ब्रश से mask करता था या कलर से mask करता था। तो उसमें क्या होता था, ब्लैक एंड व्हाइट पे काम करता था। लेकिन ये जो Clipping Mask है, जो आज हम पढ़ने वाले हैं Clipping Mask, ये बिल्कुल अलग तरीके से काम करता है, बिल्कुल यूनिक और बहुत ही लाजवाब है, ज़बरदस्त है। आइए करके देखते हैं इसका प्रैक्टिकल। तो आज देखिए, मैंने ये Photoshop खोल के रखी हुई है और देखिए इस Photoshop में मैंने ये नई एक फाइल भी खोल के रखी हुई है। अब देखिए यहाँ पर एक layer है, मैं क्या करता हूँ, एक नई layer और बना लेता हूँ, न्यू layer. मैंने न्यू layer बनाई देखो यहाँ से, और न्यू layer बनाने के बाद में मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर एक एरिया कोई भी कलर फिल कर लेता हूँ। जैसे मैं नीचे वाली layer को, बैकग्राउंड को ऑफ कर रहा हूँ और देखो ये ट्रांसपेरेंट है। इसके ऊपर देखो मैं क्या करता हूँ, एक सर्कल बना लेता हूँ। मैंने यहाँ पर एक सर्कल बनाया, देखो ऐसे, आ, ये देखो सर्कल बना लिया। और सर्कल बनाने के बाद इसमें मैंने कलर फिल कर दिया। देखिए मैंने कलर फिल कर दिया यहाँ पर, ब्लैक एंड वाइट कोई भी, मैं ब्लैक कलर फिल कर देता हूँ इसके अंदर और कंट्रोल डी प्रेस करके इसको डी सेलेक्ट करता हूँ। देखिए यहाँ पर ये एक, यानी कि ये जो layer है, layer के अंदर इतने एरिया में फिल एरिया है, बाकी की ये ट्रांसपेरेंट है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, एक फ़ोटो लेकर आते हैं यहाँ से और प्लेस एम्बेडेड करते हैं। देखिए मान लीजिए मुझे ये फोटो चाहिए, ये वाला। अब मुझे ये फोटो चाहिए तो मैंने ये फोटो ले लिया, देखो अपने मेरा फोटो है। अब लेने के बाद में क्या होगा, ये जो फोटो है, ये फोटो इसके अंदर, ये जो देख रहे हैं ना, ये इसके अंदर शो होना चाहिए। अब क्या करते हैं, देखो अब हम इसको करते हैं Clipping Mask. तो देखो यहां पर चलते हैं layer में, और layer में जाने के बाद यहां मिलता है देखो क्रिएट Clipping Mask. जैसे हम Clipping Mask करते हैं तो देखो ये क्या होता है, वो जो ऊपर वाली layer थी नीचे वाली layer में, जो इस एरिया में देखो Clipping Mask हो गई। अब देखो ये देखो वो एरिया है जितने एरिया में फिल कलर था, फिल को फिल में Clipping Mask हो गया। बात समझे? ऐसे ही आप मल्टीपल layer भी यूज कर सकते हैं। अब मान लीजिए ये layer ना हो, ये layer मैंने इसको अभी बंद कर रहा हूँ, मैं एक नई layer ले लेता हूँ और, और नई layer लेने के बाद मैं इसमें कोई भी कलर चला देता हूँ। मैं ब्रश टूल से, देखो मैंने ब्रश टूल लिया ऐसे, देखो मैं इसमें और कलर ले लेता हूँ रेड कलर, और देखो मैं रेड कलर चला रहा हूँ। मैं इसमें ग्रीन ग्रीन जो भी मैं ऐसे करके चला रहा हूँ, देखो इस तरह से मैं सब में एक कलर फिल कर देता हूँ। देखो ये तो देखो इस layer में मैंने ये कलर फिल कर दिया, इसमें देखो फिल कलर कर दिया। अब मैं इसको Clipping Mask करना चाहता हूँ। तो Clipping Mask एक तो तरीका था जो हम यहाँ से कर रहे थे, देखो यहाँ से हम क्लिक करके कर रहे थे। दूसरा तरीका है alt control G, alt control G से भी ये Clipping Mask हो जाएगा। मैं अगर ऑल्ट कंट्रोल जी दबा दूं तो देखो ये Clipping Mask हो गया, देखो इसमें Clipping Mask हो गया।
अब ऐसे ही एक शॉर्टकट है इसका, ऑल्ट दबाकर, ऑल्ट दबाकर दोनों layer के बीच में आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिप, Clipping Mask हट गया, दोबारा क्लिक करेंगे तो clip, Clipping Mask आ जाएगा। बात समझे? देखो ये नीचे वाली layer भी Clipping Mask है, ये भी Clipping Mask है, इसको बंद करेंगे देखो ये भी दोनों Clipping Mask हो गई, ठीक है। अब दोनों दिख नहीं रही, वो एक अलग बात है। इसको अगर आप यहाँ से ओवरले कर दें तो दोनों दिखाई देंगी। देखो यहाँ से ओवरले कर दें दो, देखो दोनों दिखाई देंगी, इसको भी इसको भी दोनों कलर ओवरले हो गए, है ना। तो ऐसे आप कर सकते हैं Clipping Mask. Clipping Mask आप किसी भी शेप में कर सकते हैं। अब मान लीजिए ये जो नीचे सर्कल है इसमें कोई और शेप भी हो सकती थी। मैं अभी क्या करता हूँ, एक नई layer लेता हूँ और, और कोई नई तरह की शेप, देखो इसे बाहर कर देते हैं, पहले तो बाहर रखते हैं इसे यहाँ पर, और इसमें कुछ और शेप बना लेते हैं। इसको हम बंद करते हैं ऐसे, इनको भी बंद कर रहे हैं देखो यहाँ पर ऐसे। और अब हम क्या करते हैं, इसके ऊपर कोई और नई शेप बना लेते हैं। हम ले लेते हैं ब्रश, और ब्रश लेने के बाद यहाँ से ब्रश ले लेते हैं कोई भी, लाइक आपको जैसे मान लीजिए इसमें से मैं देखता हूँ कोई ब्रश, मतलब ये ब्रश है, ये मैंने ब्रश ले लिया और देखो अब जो है मैंने ऐसे करके ये ब्रश चला दिया, देखो इस तरह से, ठीक है। कलर कोई भी हो सकता है, मैं अंडू कर रहा हूँ, कलर आप चाहें तो ब्लैक ले लें, देखो ऐसे आपने चला दिया। अब देखो अब क्या हुआ, इसके अंदर भी हम वो चीज़ mask कर सकते हैं। देखो अब हमने क्या करा, इसको ऊपर रखा यहाँ पर, और रखने के बाद में देखो यहाँ पर आए और देखो इसको आए इस ऐसे, इसको बंद कर देते हैं। अब देखो Clipping Mask करते हैं इसको, तो ये Clipping Mask हो गई। अच्छा इसको आप ऑल्ट दबा के क्लिक करो, बाहर आ गया। अब देखो इसके अंदर मुझे Clipping Mask करना है, तो ऑल्ट प्रेस करके इसको मैंने क्लिप कर दिया, देखो इसको हो गया। फिर इसको भी मैं क्लिप कर रहा हूँ, देखो ऐसे। तो देखो जो मैंने ये बनाया था अभी, जो मैंने ब्रश यहाँ पर चलाया था, उसके अंदर ही Clipping Mask हो गया। तो इस तरह से आप Clipping Mask कर सकते हो किसी भी layer के फिल एरिया में, ठीक है। अब देखो ये मैं पीछे इसमें अगर ब्लैक कलर कर दूं या कोई और कलर कर दूं तो देखो आपको ये नजर आएगा, देखो इस तरह से Clipping Mask हो गया, क्लियर। तो अब मैं आपको टेक्स्ट पर Clipping Mask करके दिखाता हूं, टेक्स्ट पर। तो टेक्स्ट पे कैसे Clipping Mask होता है वो भी मैं आपको दिखाता हूं। मैं इन सबको डिलीट कर देता हूं layer को, मैं यहाँ से layer डिलीट कर रहा हूँ, देखो ये भी, ये भी, और ये मेरे पास है। इसमें मैं कलर फिल करता हूँ ग्रे, देखो हाफ ग्रे कलर फिल कर लेता हूँ और ऑल्ट प्रेस करके मैं ऐसे इसमें दे रहा हूँ। अब क्या करते हैं, हम यहाँ पर कुछ टेक्स्ट लिख लेते हैं। पहले तो मैंने टेक्स्ट लिखा, देखो यहाँ पर I H, मैंने I H text लिख दिया। और इसके बाद इसका जो कलर है वो यहाँ से देखते हैं, देखो कलर चेंज करते हैं, मैं वाइट कलर कर रहा हूँ दिखने के लिए, और देखो इसको मैंने यहाँ पर रख दिया। अब आप सोच रहे होंगे ये I H क्या है, तो देखो I H है Istakar Husain, यानी मेरा नाम, ये मैंने शॉर्ट फॉर्म लिख दिया I H. <laughs> तो अब हम क्या करते हैं, इसमें आई में अलग फोटो लगाते हैं, एच में अलग फोटो लगाते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ चलते हैं फाइल में और एम्बेडेड करते हैं, प्लेस एम्बेडेड, और मैं पहले ये फोटो ले लेता हूँ। और लेने के बाद क्या करते हैं, देखो ये फोटो मुझे यहाँ लगाना है, समझिए यहाँ पर, ठीक है। एंटर किया मैंने और इसको Clipping Mask कर दिया, ऑल्ट प्रेस करके Clipping Mask कर दिया। देखो यहाँ पर मान लीजिए ये मैंने ऐसे Clipping Mask यहाँ पर हो गया, देखो ठीक है। अब देखो ये Clipping Mask हो गया। अब ये इसमें भी आ रहा है एरिया, मुझे इस एरिया को हटाना है, तो क्या करते हैं, Clipping Mask के अंदर भी, Clipping Mask के अंदर भी हम लेयर mask का यूज कर सकते हैं, वेक्टर mask का, लेयर mask का, कोई भी यूज कर सकते हैं। तो अभी हम लेयर mask का यूज कर रहे हैं। देखो ऐसे mask ले लिया, mask लेने के बाद अब हम क्या करते हैं, देखो यहाँ से रेक्टेंगल लेते हैं और इसको हम इतने एरिए में ब्लैक कलर फिल कर देते हैं जिससे कि ये छुप जाए, ठीक है। मैंने ब्लैक कलर फिल किया, देखो ये छिप गया, अब वापस वही दिख रहा है, ठीक है। कंट्रोल डी प्रेस कर रहे हैं और अब हम फिर से जाते हैं, फिर से दूसरी फाइल लेकर आते हैं। हमने करते हैं प्लेस एम्बेडेड और जाने के बाद अपने ये फाइल ले ली और ये फाइल लेने के बाद अब देखो ये फाइल मैंने यहाँ रख रहा हूँ ऐसे। अभी और सही से हम देख लेंगे, इसको कर देंगे। अब हमें Clipping Mask इसको भी करना है, हमें ऑल्ट प्रेस करके इसको भी Clipping Mask कर दिया, तो इसको हमने यहाँ पर ऐसे रख दिया। देखो यहाँ पर इस तरह से हम इसे रख सकते हैं। अब रखने के बाद में ये एरिया जो था ये वाला मुझे इसको हाइड करना है, तो इस पर mask, लेयर mask यूज कर सकते हैं और इसको हम यूज कर सकते हैं। देखो ऐसे, ये देखो यहाँ पर, और कंट्रोल बैक स्पेस दबाकर, यानी ब्लैक कलर फिल करना है ना, तो यहाँ पर हाँ कंट्रोल बैक स्पेस दबाकर हम ब्लैक कलर फिल कर सकते हैं इसमें। कंट्रोल डी प्रेस किया तो देखो ये हो गया, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर कुछ और चीज़ें भी अप्लाई कर सकता हूँ, जैसे कि ड्रॉप शेडो, स्ट्रोक ये वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले स्ट्रोक यूज़ कर रहा हूँ, मैं इस पर चलता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ और देखो लेयर स्टाइल में जाकर यहाँ पर स्ट्रोक डाल देता हूँ, स्ट्रोक। अब मैंने देखो स्ट्रोक डाल दी और स्ट्रोक ये मैंने थ्री पिक्सल दे दी है और कलर मैंने वाइट दिया स्ट्रोक का, देखो ये। और इसके अलावा मैं ड्रॉप शेडो डाल रहा हूँ। ड्रॉप शेडो की सेटिंग ये है, फिफ्टी परसेंट मैंने जो यहाँ पर ओपेसिटी दी हुई है और टेन परसेंट डिस्टेंस और टेन परसेंट साइज मैंने करके इसको ओके कर रहा हूँ। तो देखो ये आपके सामने रिजल्ट आ गया, देख रहे हैं, समझ आ गया ना। टेक्स्ट के अंदर भी आप चेंज कर सकते हैं। तो गाइस इस तरह से काम करता है Clipping Mask. मुझे ये Clipping Mask बहुत अच्छा लगता है, बहुत जगहों पे मैं इसको यूज़ करता हूँ अपने प्रोजेक्ट में, बहुत अलग-अलग तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। आप भी अपने प्रोजेक्ट्स में इसको यूज़ करें और इसका अलग-अलग तरीके से यूज़ करके देखें, बहुत अच्छा यूज़ है और बहुत अच्छा रिजल्ट आपका आता है। तो चलिए गाइज मिलते हैं फिर नेक्स्ट tutorial में, तब तक के लिए take care and bye bye.